हेलो एवरीवन, हम क्या डिस्कस कर रहे थे? Nutrition in plants. ठीक है, प्लांट्स के अंदर मोड ऑफ nutrition हमने डिस्कस किए थे, autotrophic mode of nutrition, heterotrophic mode of nutrition, और हेट्रोट्रॉफिक में भी फर्दर हमने टू टाइप्स स्टडी किए थे, पैरासिटिक एंड सैप्रोफिटिक। उसके अलावा एक टाइप्स के प्लांट और स्टडी किए थे हमने, इंसेक्टिवोरस प्लांट्स। आज हम स्टडी करेंगे symbiotic plants. Symbiotic plants क्या होते हैं? जब दो प्लांट्स हैं वो कॉम्बिनेशन में काम करते हैं। आप एग्जाम्पल ले लीजिए, आप अपनी फैमिली का एग्जाम्पल लीजिए। फैमिली, फैमिली में बहुत सारे मेंबर होते हैं। आपके फादर हैं, आपकी मदर हैं, ग्रैंड मदर, ग्रैंड फादर, आपके ब्रदर हैं, आपके सिस्टर है। ठीक है, तो कोई भी काम करना होता है, जैसे फादर है, घर के बाहर का काम पापा संभालते हैं। ठीक है, मदर हैं, वो अगर बाहर काम करती है तो अच्छी बात है, वरना घर का काम संभालना होता है उन्हें। ब्रदर है, उनको पापा का हाथ बटाना होता है या कभी-कभी मदर का भी हाथ। और जो सिस्टर है वो भी अपनी मदर की हेल्प करती है। ठीक है, तो सबका काम अलग-अलग बटा हुआ है, लेकिन रहते तो सब एक ही फैमिली में हैं और ये सभी मिलके अपनी ही फैमिली का काम करते हैं, कंप्लीट फैमिली फॉर्म करते हैं। तो वैसे ही जो symbiotic Plants हैं उसमें क्या होता है कि जो दो प्लांट्स हैं वो कॉम्बिनेशन में रहते हैं और एक प्लांट है वो कुछ काम करेगा और दूसरा प्लांट है वो कुछ काम करेगा। तो symbiotic प्लांट क्या होते हैं? जो कि एक साथ रहते हैं, लिविंग टुगेदर, एक साथ रहते हैं। कौन? डिफरेंट प्लांट्स। डिफरेंट प्लांट्स जो होते हैं वो एक साथ रहते हैं, या तो वो सेम पार्ट के प्लांट होते हैं, या तो मतलब, सॉरी, सेम प्लांट के पार्ट्स होते हैं, या फिर क्या होते हैं, दो अलग-अलग प्लांट होते हैं, लेकिन ये एक दूसरे की हेल्प करते हैं, हेल्प ईच अदर, एक दूसरे की हेल्प करते हैं फूड ऑब्टेन करने में। तो symbiotic प्लांट हम क्या बोल सकते हैं, जो प्लांट्स एक साथ रहते हैं, या तो वो एक ही प्लांट के पार्ट होते हैं या फिर डिफरेंट प्लांट्स होते हैं, वो एक साथ रहते हैं और वो एक दूसरे की हेल्प करते हैं। किसमें? टू ऑब्टेन फूड, जो भी उसकी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए। ठीक है, इनको हम symbiotic Plants बोलते हैं। ये जो प्लांट्स होते हैं इनको symbiotic Plants बोला जाता है। और ये जो प्रोसेस होता है, जो साथ रहने का प्रोसेस है, इसको बोलते हैं हम symbiosis.
एक साथ कॉम्बिनेशन में रहते हैं। तो ये जो सिम्बायोसिस है, जो एक साथ रहने का प्रोसेस है कि वो दो नो प्लांट एक साथ ही ज़िंदा रहेंगे या फिर उनको अलग कर दिया जाए तो भी क्या वो ज़िंदा रह सकते हैं? तो कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें अगर उन प्लांट्स को अलग अलग कर दिया जाए तो भी वो सर्वाइव कर सकते हैं, आराम से ज़िंदा रह सकते हैं। लेकिन कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनमें रेस्ट्रिक्टेड होता है, अगर उनको अलग कर दिया तो उनकी डेथ हो जाएगी, वो इकट्ठे ही सर्वाइव कर सकते हैं, उनको अलग नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल एक हम स्टडी करते हैं। मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल है लाइकेंस। जो लाइकेंस होते हैं वो किस किस के कॉम्बिनेशन से बनते हैं? एक तो होता है इसमें ग्रीन प्लांट और एक होता है नॉन ग्रीन प्लांट। और देखने से ये कैसे लगते हैं कि जैसे एक ही प्लांट हो। कैसे स्ट्रक्चर होती है इनकी अगर हम बात करें, ये कुछ ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर होती हैं। ठीक है, ये जो होते हैं ये तो होते हैं फंगस। जो ग्रीन प्लांट होता है वो तो होता है एल्गा, और जो नॉन ग्रीन प्लांट होता है वो होता है फंगस। तो ये तो होते हैं फंगस, और इनके ऊपर ऐसे ऐसे स्पोर की तरह दिखेंगे आपको गोल गोल ग्रीन ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर्स। वो जो स्ट्रक्चर्स होती हैं वो क्या होती हैं? एल्गी। तो देखने से ऐसा नहीं लग रहा कि ये इस प्लांट से अलग है, ऐसा लग रहा है ये कंप्लीट एक ही प्लांट है, ऐसा ही लग रहा है ना। तो जो लाइकेन्स हैं वो एल्गा और फंगस के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। अब इनमें जो एल्गा है, याद हो तो पीछे के लेक्चर्स में हम पढ़ चुके हैं, जो एल्गा है वो फोटोसिंथेसिस करता है, तो फोटोसिंथेसिस से तो फूड ही प्रिपेयर करेगा ना ये। फंगस भी पढ़ चुके हैं हम, किसमें पढ़ा था? सैप्रोफिटिक मोड ऑफ nutrition में। तो ये जो एल्गा है अपना फूड प्रिपेयर करता है, इस बेसिस पे हम इसको क्या बोलते हैं? ऑटोट्रोफ। जो फंगस है वो डेड एंड डिकेइंग पार्ट्स पे ग्रो कर रही थी, वहाँ से अपना मटेरियल ले रही थी, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं? सैप्रोफाइट। तो जो फंगस है ये क्या करती है? वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करती है और किसको प्रोवाइड करती है वाटर एंड मिनरल्स?
एल्गा को। और जो एल्गा है वो क्या करेगी? फोटोसिंथेसिस से फ़ूड प्रिपेयर करेगी और ये फ़ूड किसको देगी ले जाके? फंगस को। तो फंगस एल्गा को कुछ दे रही है और एल्गा फंगस को कुछ दे रही है। मतलब दोनों में लेन देन चल रहा है। एक एक चीज़ दे रही है, दूसरी दूसरी चीज़ दे रही है। जैसे ग्रुप होता है बच्चों का, एक टीम होती है। दस बच्चे हैं, उन दस दस बच्चों की टीम है। ठीक है, वो कमाते तो हैं नहीं, छोटे बच्चे हैं, आपकी तरह ही। सेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं तो उनके पास इतनी मनी तो होगी नहीं, कमाते नहीं है, वो अपनी पॉकेट मनी थोड़ी बचा के रखते हैं। तो जैसे वो बैट बॉल खेलने जाते हैं, वहाँ पे बैट की भी रिक्वायरमेंट होती है, बॉल की भी रिक्वायरमेंट होती है तो वो क्या करेंगे, हर एक बच्चा उसमें कंट्रीब्यूट करता है कि हाँ इतने इतने कंट्रीब्यूट करेंगे तो एक बैट आ जाएगा, इतने कंट्रीब्यूट करेंगे तो एक बल्ला आ जाएगा। तो उसमें हर एक बच्चा है वो कंट्रीब्यूट करता है, कोई एक बच्चा नहीं करता। तो ऐसे ही लाइकेंस में क्या होता है कि एल्गा और फंगस दोनों कंट्रीब्यूट करती हैं। एल्गा है वो फ़ूड प्रिपेयर करेगी और जो फंगस है वो वाटर एंड मिनरल्स एब्जॉर्ब करेगी, वो एल्गा को दे देगी और एल्गा है उसके बदले में उसको फ़ूड प्रोवाइड कर देगी। तो दोनों की जो रिक्वायरमेंट्स है वो फुलफिल हो गई। इसके अलावा एक और एग्जाम्पल है rhizobium bacteria and leguminous plants. Leguminous plants कौन कौन से होते हैं? ग्राम, पी, बीन्स और पल्सेस, ये leguminous Plants होते हैं। तो जो rhizobium bacteria है वो इस leguminous प्लांट के रूट नोड्यूल्स में रहता है। क्या होता है, जैसे ये कोई leguminous प्लांट है, इसकी यहाँ पे ये रूट है, तो ये जो rhizobium bacteria है वो यहाँ यहाँ सॉइल में स्प्रेड हुआ हुआ इस इसके जो रूट नोड्यूल्स है यहाँ पे मिलता है ये rhizobium bacteria. याद हो तो rhizobium bacteria का फ़ंक्शन हम एक ओवरव्यू में देख चुके हैं कि जो एयर के अंदर क्या होती है, नाइट्रोजन गैस होती है, उस नाइट्रोजन गैस को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट किया जाता है और ये काम कौन करता है, ये rhizobium bacteria करते हैं। ये जो नाइट्रेट्स हैं फिर ये leguminous प्लांट जो है ये एब्जॉर्ब कर लेता है। फिर अब rhizobium bacteria ने तो इस प्लांट को नाइट्रेट्स दे दिए, अब rhizobium bacteria को इस प्लांट से क्या फ़ायदा हुआ, तो ये जो प्लांट है ये rhizobium bacteria को क्या देता है, फ़ूड and shelter. ये फ़ूड प्रिपेयर करेगा और वो फ़ूड rhizobium bacteria को दे देता है, इसको रहने की जगह देता है। ऐसे ही बोल सकते हैं कि जो फंगस है वो भी एल्गा को रहने की जगह देता है, शेल्टर देता है, ठीक है। ऐसे ये भी शेल्टर देता है। एक और अगर एग्जांपल लें तो कभी-कभी क्या होता है कि जो ट्री होता है उस ट्री की रूट्स में फंजाई रहती है। वो फंजाई क्या करेगी, वैसे ही इसकी तरह वाटर एंड मिनरल्स इस ट्री को दे देगी एब्जॉर्ब करके, और ये जो ट्री है ये फूड प्रिपेयर करके इस फंजाई को प्रोवाइड कर देंगे। तो ये म्यूचुअल कॉम्बिनेशन है, इसमें दोनों मिलके कंबाइन होके काम करते हैं। आधा काम एक करता है, आधा काम दूसरा करता है, ठीक है। एक साथ रहते हैं, एक ही प्लांट के पार्ट हो सकते हैं या डिफरेंट प्लांट्स हो सकते हैं जो एक दूसरे की हेल्प करते हैं फूड ऑब्टेन करने में। पहला एग्जाम्पल हमने देखा लाइकेंस का। लाइकेंस एल्गा और फंगस से बनता है। एल्गा है वो फूड प्रिपेयर करती है, फंगस है वो वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करती है। तो जो फंगस है वो एल्गा को शेल्टर देती है और एल्गा इसको फूड देती है। फंगस दूसरा क्या देती है, वाटर एंड मिनरल्स एब्जॉर्ब करके भी देती है। सेकेंड एग्जाम्पल हमने देखा rhizobium bacteria and leguminous plant का। rhizobium bacteria वो नाइट्रोजन को फिक्स करता है, नाइट्रोजन गैस जो कि प्लांट्स डायरेक्टली एब्जॉर्ब नहीं कर सकते उसको कन्वर्ट करता है नाइट्रेट्स में। फिर ये जो नाइट्रेट्स होते हैं इनको एब्जॉर्ब कर लेता है प्लांट, और बदले में जो leguminous Plant है वो rhizobium bacteria को फूड प्रिपेयर करके देता है और शेल्टर प्रोवाइड करता है। कुछ प्लांट्स की रूट में फंजाई रहते हैं तो फंजाई तो वही काम करेंगी, minerals and waters, mineral and water provide करेंगी, और जो ट्री है वो फूड प्रिपेयर करके फंजाई को देता रहेगा। तो ये हैं अलग-अलग टाइप के कुछ प्लांट्स हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट, symbiotic Plant, ठीक है। और मोड्स ऑफ nutrition में ऑटोट्रॉपिक, हेटेरोट्रॉपिक, हेटेरोट्रॉपिक में पैरासिटिक, सैप्रोफिटिक। तो आप अच्छे से रिवाइज करना इन सबको, आपको सही से समझ आ जाएंगे। अगर कुछ भी समझ नहीं आता है then you can leave me comment, I will answer you. Thank you so much. Be safe and be happy.